हेलो गाइज, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 11 का न्यू चैप्टर जिसका नाम है classification of elements and periodicity in properties. कई बुक्स में और कोचिंग्स में इसी चैप्टर को periodic table के नाम से भी पढ़ते हैं, दोनों एक ही बात है। आज की वीडियो जो रहेगी वो काफ़ी इंट्रोडक्टरी वीडियो रहने वाली है periodic table चैप्टर की। इस, इस चीज़ों को, इन चीज़ों को वैसे तो आप periodic table का जो बेसिक्स हैं, इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है वो क्लास टेंथ में पढ़ चुके होते हैं, लेकिन मैं ये मान के चल रहा हूँ कि आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है। अगर आपने बिल्कुल नहीं भी पढ़ा है तो भी आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे से समझ में आएगा, आपको उसकी कोई चिंता नहीं करनी है, ठीक है। तो बहुत बेसिक से हम स्टार्ट करेंगे, यानी कि बेसिक से डेफिनेशन से स्टार्ट करेंगे। periodic table का मतलब क्या होता है, periodic table की नीड क्या हुई, क्यों हम periodic table पढ़ते हैं या periodic table क्यों बनाई गई। उसके बाद में डेवलपमेंट ऑफ periodic table के बारे में बात करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट साइंटिस्ट ने periodic table को डेवलप करने में या बनाने में बहुत कंट्रीब्यूशन किया, उन सभी साइंटिस्ट के कंट्रीब्यूशन के बारे में, उनकी, उन्होंने जो periodic table बनाई उस periodic table के बारे में, या फिर उनके क्या कमियां रह गई या उनमें क्या मेरिट्स थी, उन सब के बारे में बात करेंगे, ठीक है। और अभी जो हमें periodic table पढ़नी है, modern periodic table, जो जिसकी वजह से हम अपनी पूरी chemistry को एक तरह से बहुत अच्छे से स्टडी कर पाते हैं, सिस्टमेटिक स्टडी कर पाते हैं, उसके बारे में भी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर को। अगर आप चैप्टर में देखेंगे तो चैप्टर के फर्स्ट जो पैराग्राफ है, ये फर्स्ट पैराग्राफ में पूरे चैप्टर की एक तरह से आउटलाइन दे दिया है कि हमें इस चैप्टर में क्या पढ़ना है, ठीक है। तो एक बार रीड कर लेते हैं, जस्ट एक बार रीड करना है, बाकी आपको समझ में आ जाएगा। देखो, in this unit we will study the historical development of periodic table as it stand today and modern periodic law. मतलब हिस्ट्री के बारे में जानेंगे कि स्टार्ट कहाँ से हुआ, कैसे कैसे इसका डेवलपमेंट हुआ, और modern Periodic Law भी पढ़ेंगे वो आगे। We will also learn how the periodic classification follows a logical consequences of the electronic configuration. तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर ही बेस्ड है modern periodic table, तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में भी पढ़ना पड़ेगा, उस तभी हमें समझ में आएगा कि ये periodic table और कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में क्या कोरिलेशन है और कैसे हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की हेल्प से डिफरेंट elements की प्रॉपर्टीज को एक्सप्लेन कर पाते हैं, ठीक है। Finally, we shall examine some uh, the periodic trends in the physical and chemical properties. जो सबसे इंपॉर्टेंट वाला पार्ट रहने वाला है वो यही है, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज। बहुत सारी प्रॉपर्टीज हैं जैसे एटॉमिक रेडियस है, ionization energy है, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी है, इन सभी के Periodic ट्रेंड के बारे में हमें पढ़ना है और इसी Periodic ट्रेंड को पढ़ने के लिए हमें स्टार्टिंग वाली जो पार्ट है वो भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। समझ में आ गया? तो ये इस पूरे चैप्टर का एक तरह से समरी है। अब हम बात करते हैं why do we need to classify element. Elements का क्लासिफिकेशन की जरूरत क्या हुई, यानी कि हमें periodic table बनाने की जरूरत क्या हुई। अच्छा, periodic table की अगर डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन क्या होगी periodic table की? सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ एलिमेंट। तो मैं यहाँ ऊपर ही लिख दूं periodic table की डेफिनेशन क्या है, Systematic systematic arrangement of systematic arrangement of all known elements. जितने भी अभी नोन elements हैं उन सभी नोन elements का एक सिस्टमेटिक arrangement जो होगा उसी को हम क्या बोलते हैं, periodic table बोलते हैं। अच्छा, ये सिस्टमेटिक arrangement की रिक्वायरमेंट क्या हुई, इसको यहाँ पे समझ लीजिए। देखो यार, सिस्टमेटिक arrangement की रिक्वायरमेंट इसलिए हुई क्योंकि स्टार्टिंग में अगर हम बात करें तो elements का नंबर बहुत कम था। अगर हम एटीन सेंचुरी की स्टार्टिंग की बात करें तो यहाँ पे ये लगभग 31 elements थे, और 31 elements थे तो अगर कोई chemistry पढ़ना चाहता है तो इन 31 elements को इजीली स्टडी कर लेता, अलग अलग भी उसके कंपाउंड्स भी स्टडी करता, ठीक है, अलग अलग किया जा सकता था। लेकिन जैसे जैसे आगे हम बढ़े, 1865 में ये नंबर बढ़ के 63 हो गया और फिर बाद में ये 114 हो गया। ये 114 यहाँ पे दिया हुआ है, लेकिन अभी कितने हो चुके हैं, 118 elements हो चुके हैं। अब ये नंबर कंटिन्यू इंक्रीज हुआ है। आप यहाँ पे देखिए 31 से स्टार्ट हुआ और अभी कितना है, 31 से लेके अभी कितना हो गया है, 118 हो गया। ये नंबर आगे इन फ्यूचर और भी बढ़ने वाला है। अगर इंडिविजुअल इंडिविजुअल elements को स्टडी करना होगा और उनके फिर कंपाउंड्स को स्टडी करना होगा, जैसे अगर मैं सोडियम के बारे में स्टडी करना चाहता हूँ, लिथियम के बारे में बारे में स्टडी करना चाहता हूँ, इनके बहुत सारे कंपाउंड्स भी बनते होंगे, इनकी प्रॉपर्टीज़ भी हैं, तो इनकी बहुत सारी खुद की भी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो यानी कि एक एलिमेंट और उसके कंपाउंड्स को पूरा स्टडी करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी। कहने का मतलब क्या है कि अगर आपको chemistry पढ़ने का इंटरेस्ट डेवलप करना है तो आपको इतना बड़ा वास्ट सब्जेक्ट हो जाएगा कि इसको पढ़ पाना ही मुश्किल है और इसको अरेंज करना है, मतलब इसको याद रखना तो और भी next to next to impossible हो जाएगा, इतना डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा। तो वैसे तो हम क्या करते हैं, अलग अलग कंपाउंड्स के बारे में पूरी स्टडी सब कुछ दिया हुआ है, लेकिन जैसे अभी आप class 11th में हैं, neet की प्रिपरेशन, JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको इतना थोड़ी चाहिए कि पूरी chemistry पढ़नी है। हाँ, आपको पूरी chemistry नहीं पढ़नी, लेकिन chemistry का एक बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए। जैसे आप, आप आपने नाम सुना होगा S block elements, P block elements, है ना, D-block elements. अभी तो खैर ये उसमें से हट गए हैं सिलेबस में से, class 11th के में से, लेकिन अगर आप पुरानी बुक्स देखोगे तो वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि ये जो है S block elements, S block के बारे में, P block, D block, F block, इन सभी elements के बारे में यहाँ पे पढ़ेंगे। अभी हो सकता है अगर class 11th में ही हो, अभी आपको इन वर्ड्स का मतलब समझ में नहीं आ रहा होगा, लेकिन आगे आगे जैसे जैसे चलेंगे वो भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि जैसे ये लिथियम है, सोडियम है, ये elements हैं, इनको अगर हमें स्टडी करना है इंडिविजुअली, इन, इन, इनके कंपाउंड्स इंडिविजुअली इन elements की स्टडी जो होती है वो ब्लॉक chemistry में हम करते ही हैं वैसे तो, लेकिन वो अपने आप में बड़ा चैप्टर हो जाता है।
आपको पूरी chemistry का एक साथ में आइडिया हो ही नहीं पाएगा अगर आप periodic table नहीं पढ़ेंगे तो। कहने का मतलब क्या हुआ कि इंडिविजुअल elements की स्टडी करना, इंडिविजुअल elements की या इंडिविजुअल elements के कंपाउंड्स की स्टडी करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है इतने सारे elements के, 118 elements. और ये नंबर अभी फिक्स नहीं है कि 118 ही है, ये आगे इन फ्यूचर और भी ज़्यादा बढ़ने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे to ease out this problem scientist search for a systematic way organise their knowledge by classifying the element, ठीक है। तो इस जो स्टडी को कि सारे के सारे elements का स्टडी जो है वो इजीली हम कर पाएँ, उसके लिए उन्होंने क्या किया, इन चीज़ों को सिस्टमेटिक वे में ऑर्गेनाइज करना स्टार्ट किया, ठीक है। और इस सिस्टमेटिक अरेंजमेंट जो है उसी को हम क्या बोलते हैं, periodic table. Not only that, it would rationalize known chemical fact about the element but even predict new one for the undertaking further study. मतलब कुछ elements के हम क्या कर सकते हैं, फोरकास्टिंग भी कर सकते हैं। अगर आगे आगे जैसे जैसे हम पढ़ेंगे मॉडर्न periodic table में देखना कि हम आगे वाले elements की फोरकास्टिंग भी कर सकते हैं कि आने वाला जो एलिमेंट होगा, डिस्कवर होने वाला एलिमेंट होगा, वो किस तरह का एलिमेंट होगा, तो उसकी फोरकास्टिंग भी कर सकते हैं अगर हमने सिस्टमेटिकली जो एट प्रेजेंट एलिमेंट है उन सबको सिस्टमेटिकली अरेंज कर दिया तो। देखो यार, इन शॉर्ट अगर मैं आपको इन सब चीज़ के बारे में बताऊं कि नीड क्या है, या तो क्या है आप इंडिविजुअल इंडिविजुअल elements लो, उनके सभी कंपाउंड्स लो, तब जाके पूरी chemistry स्टडी करो, या फिर आप सभी पूरी chemistry की एक साथ स्टडी करना चाहते हो तो उनको क्लासीफाई कर दो elements को एज ए periodic table, और एक बार periodic table अच्छे से समझ लो तो आपकी पूरी chemistry कवर हो गई। यानी कि periodic table का इंपॉर्टेंस आप समझ पा रहे हैं कितना है। periodic table का इंपॉर्टेंस ये है कि अगर आपको पूरी chemistry पढ़नी है तो आप अच्छे से periodic table को ही पढ़ लो, इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और मैं तो इसको periodic table को कभी एक चैप्टर मानता ही नहीं हूँ, मैं कहता भी नहीं हूँ कि ये एक चैप्टर है, ये पूरी chemistry है, ये पूरी chemistry है। अगर आपने इस चैप्टर को अच्छे से पढ़ा तो ये पूरी की पूरी chemistry जो है वो आपको समझा देगी। जहाँ पे भी लॉजिक्स लगने वाले होते हैं वहाँ periodic table जरूर काम आती है, क्योंकि जहाँ पे elements की रिक्वायरमेंट हुई, कोई लॉजिक हुआ, कुछ भी लॉजिक लगेगा तो periodic table से ही आप उस चीज़ को एक्सप्लेन कर सकते हो, क्योंकि एक तरह से शॉर्ट नोट्स हैं। periodic table को आप क्या बोल सकते हो, short notes of chemistry. Chemistry के शॉर्ट नोट्स हैं, पूरी chemistry के शॉर्ट नोट्स हैं। जितने भी केमिकल्स हैं उन केमिकल्स का या elements हैं उन सभी की चीज़ों को आपने एक जगह अरेंज कर दिया है, ठीक है। समझ में आया आपको ये चीज़? चलिए आगे बात करते हैं, इंपॉर्टेंट टॉपिक है genesis of periodic table. Genesis या फिर इसी को हम बोलते हैं development, development of periodic table. Development में क्या है, डिफरेंट जो साइंटिस्ट ने कैसे डेवलप किया है ना, जो अभी हम मॉडर्न periodic table जो आपने चार्ट पढ़ा होगा, देखा होगा, नहीं देखा तो मैं दिखा देता हूं। ये जो चार्ट है कहाँ है, ये वाला, ये वाला जो periodic table है यहाँ तक आने के लिए बहुत सारे साइंटिस्ट ने बहुत सारे प्रयास किए, बहुत सारे एफर्ट्स लगाए, तब जाके यहाँ तक पहुँचे। ठीक है, तो इनिशियली किसने क्या किया ये आ, बारे में, इसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ठीक है, तो जेनेसिस में वैसे तो देखो यहाँ पे एक पेज में ही सब कुछ लिख रखा है, छोटा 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 सा दे रखा है। जैसे मैं अगर बात करूं सबसे पहले ये जॉन डोबेराइनर है, डोबेराइनर के बाद में फिर आपका आ जाएगा ए ई वी जी डी चानकोर्टियस। उसके अलावा यहाँ पे न्यूलैंड्स ऑक्टेव लॉ है, मेंडली periodic table है, लोथर मेयर कर्व हैं, ये सारे के सारे यहाँ पे दिए हुए हैं, लेकिन एक एक लाइन में दिए हुए हैं और बहुत कॉम्पैक्ट तरह से दिए हुए हैं। इतने से आपका समझ में आएगा नहीं, तो मैं मैंने अलग से इसको सबको लिखा है, तो उसको मैं एक बार वहाँ से समझा देता हूँ, फिर यहाँ पे आगे एक बार रीड कर लेंगे। ठीक है, तो पहले हम समझ लेते हैं। तो जेनेसिस या फिर डेवलपमेंट ऑफ periodic table. ठीक, अच्छा ये नोट्स मैंने बनाए हैं इनकी, ये अगर आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल पर जाके डाउनलोड कर लेना, वहाँ पे मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। ठीक है, चलो सबसे पहला जो है, जो इसमें NCERT में तो नहीं दे रखा है, लेकिन सबसे पहला जो सबसे पहला और सबसे इम्पोर्टेंट जो अटेम्प्ट था वो लिया लेवोशियर ने। लेवोशियर ने सबसे पहले elements को क्लासीफाई किया। लेवोशियर, लेवोशियर को फादर ऑफ chemistry भी बोला जाता है। ठीक है, लेवोशियर का क्लासिफिकेशन इतना सिंपल और इतना सटीक था कि उसको आज तक हम पढ़ते हैं। ठीक है, इन्होंने क्या किया था, on the basis of physical properties elements को तीन ग्रुप्स में डिवाइड किया, मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड। यहां पे एक चीज समझने वाली बात है कि जो मेटलॉइड्स हैं वो किसने नहीं डिवाइड किया था, लेवोशियर के क्लासिफिकेशन में नहीं था, बाद में ये ऐड हुआ। ये जो मेटलॉइड वाला जो है वो कैटेगरी बाद में ऐड की गई। बेसिकली elements को दो ही पार्ट में डिवाइड किया गया, मेटल और नॉन मेटल। किसके बेसिस पे, फिजिकल प्रॉपर्टीज। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या क्या होती हैं, जैसे फिजिकल प्रॉपर्टीज का एग्जांपल बहुत सारे हैं। स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ के बेसिस पे, electrical conductivity, electrical conductivity, heat conductivity, है ना, इन सभी प्रॉपर्टीज, या फिर मैलिएबिलिटी, डक्टिलिटी, ऐसे बहुत सारे प्रॉपर्टीज के बेसिस पे क्या किया गया, बहुत सारे फिजिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे क्या किया गया, मेटल और नॉन मेटल में डिवाइड कर दिया गया। ऐसे एलिमेंट जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थे, जिनकी स्ट्रेंथ बहुत अच्छी थी, उनको मेटल्स बोल दिया गया। ठीक है, जिनको जो जिनकी स्ट्रेंथ कम थी या जो फ्रेजाइल थे, इजीली ब्रेक हो जाते थे, टूट जाते थे, उनको क्या बोल दिया गया, नॉन मेटल बोल दिया गया। ठीक है, ऐसे इलेक्ट्रिसिटी के जो कंडक्टर थे, इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर थे, उनको मेटल्स बोल दिया गया। इलेक्ट्रिसिटी के बैड कंडक्टर कंडक्टर थे, उनको नॉन मेटल बोल दिया गया। लेकिन ये क्लासिफिकेशन फेल क्यों हो गया, जैसे ही कुछ elements डिस्कवर हुए, जैसे ही मेटलॉइड की डिस्कवरी हुई, मेटलॉइड जैसे डिस्कवर हुए, मेटलॉइड की डिस्कवरी हुई तो मेटलॉइड ऐसे elements थे जिनमें मेटल और नॉन मेटल दोनों की ही प्रॉपर्टीज थी, या मेटल या नॉन मेटल दोनों से ही डिफरेंट प्रॉपर्टीज थी। तो ये बड़ा चैलेंज था कि इन elements को कहाँ पे रखा जाए। जैसे सिलिकॉन की बात करें, सिलिकॉन हुआ या जर्मेनियम हुआ, इन elements की बात करें, इन elements की बात करें तो ये सिलिकॉन जो होता है ना तो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर कह सकते हो ना बैड कंडक्टर कह सकते हो। यहाँ पे इनकी बात करें इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कैसी होती है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है, टेम्परेचर डिपेंडेंट इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती है, dependent electrical conductivity. Electrical conductivity कैसी होती है, कैसे, अगर इनको लो टेम्परेचर पे देखेंगे, लो टेम्परेचर पे तो ये बैड कंडक्टर है, बैड कंडक्टर, ठीक है। और अगर हाई टेम्परेचर पे देखेंगे तो ये गुड कंडक्टर है, ये गुड कंडक्टर हो गए। तो अब बताओ ये कंडक्ट मेटल्स जो होते हैं वो तो गुड कंडक्टर थे, नॉन मेटल्स बैड कंडक्टर थे। अब ये दोनों ही टेम्परेचर के ऊपर डिपेंड कर रहा है, गुड या बैड, ठीक है। तो अब इसको मेटल बोले या नॉन मेटल बोले, ठीक है। इसी तरह के और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती हैं और, और भी बहुत सारे एलिमेंट डिस्कवर हुए। जैसे ये इनिशियली तो सिलिकॉन जर्मेनियम, ये आ, सिलिकॉन ही डिस्कवर हुआ था, एक आध दो और थे elements, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे ये आगे elements और भी डिस्कवर होते गए ऐसे, तो टोटल सात या आठ elements होते हैं वो मेटलॉइड्स होते हैं, ठीक है। मेटलॉइड्स कौन कौन से होते हैं इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखी है, उसकी ट्रिक भी बता रखी है आपको, चाहे तो आप जाके देख सकते हो, छोटी सी वीडियो दो तीन मिनट की। तो यहाँ पे ये ये वाला जो है मेटलॉइड की जैसे डिस्कवरी हुई वैसे ही ये लेवोशियर क्लासिफिकेशन क्या हो गया, फेल हो गया। हाँ, लेवोशियर ने क्लासीफाई चाहे दो ही में किया, लेकिन ऐड करके तीन कैटेगरीज बना दी गई, मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स। अब ये तीनों कैटेगरी को अभी हम पढ़ते हैं, क्लास इलेवंथ में आपने पढ़ा ही होगा, एक पूरा चैप्टर है मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स, है ना, नाम चैप्टर का वही है मेटल एंड नॉन मेटल्स, ठीक। तो भाई ये वाला क्लासिफिकेशन बेसिक क्लासिफिकेशन था, इससे बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं। ये बेसिक इसलिए भी था क्योंकि यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के ऊपर बेस्ड ये क्लासिफिकेशन था, और फिजिकल प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट केमिकल प्रॉपर्टीज़ होती हैं किसी भी केमिकल के लिए या फिर आ, किसी कंपाउंड के लिए या एलिमेंट के लिए इवन। तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे कोई डिफाइन नहीं की गई थी या उनका उनके ऊपर बेस्ड नहीं था ये क्लासिफिकेशन, तो ज़्यादा यूजफुल भी नहीं रहा। हाँ, लेकिन अभी भी इस क्लासिफिकेशन को पढ़ते हैं क्योंकि फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर बेस्ड बेस्ट क्लासिफिकेशन है ये अभी तक का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट जो क्लासिफिकेशन दिया वो दिया डोबरेनियर ने। डोबरेनियर ने क्या किया, बहुत सिंपल सा क्लासिफिकेशन दिया, समझना इसको बहुत ध्यान से।
इन्होंने क्या बोला, ट्रायड रूल बनाया। इन्होंने क्या दिया, ट्रायड बनाया। ट्रायड का मतलब क्या है, group of three elements. Triad का सिंपल सा मतलब है ग्रुप ऑफ थ्री elements. अच्छा, मैंने लिख ही रखा है यहाँ पे group of three elements. Triad का मतलब है ग्रुप ऑफ थ्री एलिमेंट। तीन elements का ग्रुप जो होगा उसको क्या बोलेंगे, ट्रायड बोलेंगे, ठीक है। Elements of triad have same physical and chemical properties. एक जो ट्रायड है यानी कि जो ग्रुप ऑफ थ्री elements हैं, तीनों elements की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज कैसी होने वाली हैं, सेम होंगी, ठीक है। दूसरी चीज क्या है, एक ट्रायड में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात रही वो ये रही कि एक ट्रायड में अगर atomic weight of middle element आपको निकालना है, जैसे नीचे मैंने यहाँ पे बता रखा है, जैसे सोडियम, यहाँ पे लिथियम, सोडियम और पोटेशियम, ये तीन elements का एक ट्रायड बनाया डोबेराइनर ने। और उन्होंने क्या बोला कि अगर आपको सोडियम का एटॉमिक वेट नहीं पता है तो आप क्या करें, फर्स्ट एलिमेंट यानी कि लिथियम और थर्ड एलिमेंट यानी पोटेशियम, इन दोनों के एटॉमिक वेट का एवरेज कर दो, और वो एवरेज जो होगा वो मिडिल एलिमेंट जो है उसके या तो एग्जैक्टली बराबर होगा या नियरली इक्वल होगा, है ना। तो कैसे, तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये इनका एटॉमिक वेट जो है इंक्रीजिंग ऑर्डर में होना चाहिए, पहली बात, ठीक है, तभी ऐसा पॉसिबल है। देख भी रहे हो आप यहाँ पे। और इन दोनों के बीच में जो गैप है एटॉमिक वेट का वो बराबर होना चाहिए, है ना। यहां से दो चीजों में ये चीजें डोबेराइनर ने नहीं बताई, ये तो मैं बता रहा हूं अभी आपको कि हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे जो ट्रायड का रूल था, दो ही चीजें थी कि फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी सेम होंगी इस पूरे के पूरे ट्रायड की, यानी कि ये तीनों elements की फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टी सेम होंगी। सेकंड, जो मिडिल एलिमेंट होगा उसका एटॉमिक वेट फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के एवरेज वेट के इक्वल या फिर अप्रोक्सीमेटली इक्वल होगा, ठीक। बेसिकली डोबेराइनर ने ऐसे तीन ट्रायड बनाए, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम। दूसरा ट्रायड उन्होंने बनाया कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम। और तीसरा ट्रायड जो बनाया वो बनाया क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। क्योंकि उस टाइम पे बहुत ज़्यादा एलिमेंट नहीं थे, लगभग 12 या 14 एलिमेंट डिस्कवर हुए थे उस टाइम पे, ठीक है। उनमें से 9 elements के उन्होंने इस तरह के ट्रायड्स बना दिए थे। अभी तो हमारे पास जो मॉडर्न periodic table है उसमें बहुत सारे ट्रायड्स बनाए जा सकते हैं, लेकिन उस टाइम पे उतने ही elements थे और उन्होंने इन तीन ट्रायड्स को ही बनाया था। इन तीन ट्रायड्स में चाहें तो आपके सामने मैंने यहाँ पे वो निकाल, यहाँ पे जो नीचे दे रखा है ये एटॉमिक वेट दे रखे हैं, ये एटॉमिक वेट है, ठीक है। जैसे जो सेकंड वाला पॉइंट था कि इसका 39 और 7 का एवरेज जो होगा वो कितना आएगा, 23 आएगा। एवरेज निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, इन दोनों का सम कर दो, डिवाइड बाई 2 कर दो तो एवरेज आ जाएगा, जो बिल्कुल एग्जैक्टली इक्वल है सोडियम के एटॉमिक वेट के, ठीक है। इसी तरह से अगर यहाँ कैल्शियम, कैल्शियम, स्ट्रोंशियम और बेरियम की अगर हम बात करें तो यहाँ पे इनके मिडिल एलिमेंट का जो एटॉमिक वेट 88 जो है वो आ, कैसे निकाल सकते हैं, 88 है आ, होता है स्ट्रोंशियम का। आ, इसके सेकंड रूल के अकॉर्डिंग फर्स्ट का और थर्ड का जो एवरेज है यानी कि 40 प्लस 137 डिवाइड बाई 2 करेंगे तो ये आ जाता है 88.5, जो अप्रोक्सीमेटली आप कितना बोल सकते हो 88 के ही बराबर है, है ना, 0.5 का डिफरेंस है लेकिन अप्रोक्सीमेटली यानी नियरली इक्वल हम बोल सकते हैं, ठीक। इसी तरह से क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन का अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट एलिमेंट क्लोरीन है और थर्ड एलिमेंट आयोडीन है ट्राइड का, तो इनका अगर एवरेज निकालोगे तो ये आएगा 81.25, जो कि अप्रोक्सीमेटली नियरली इक्वल किसके है, 80 ब्रोमीन के एटॉमिक मास के है। तो डोबरेनियर ट्रायड बहुत सिंपल सा है, दो पॉइंट्स हैं इसके, फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी सेम होनी चाहिए और सेकंड है कि एटॉमिक वेट जो है मिडिल एलिमेंट का वो फर्स्ट और थर्ड एलिमेंट के एवरेज वेट के इक्वल या अप्रोक्सीमेटली या नियरली इक्वल होगा। क्लियर है डोबरेनियर ट्रायड। नेक्स्ट अगर हम बात करें थर्ड जो है अटेम्प्ट लिया वो था A E B D Chan Curtius. ये एक जियोलॉजिस्ट थे। जियोलॉजिस्ट जो है बेसिकली केमिस्ट नहीं होते हैं, जियोलॉजिस्ट मतलब जो कह सकते हो आप मिनरल्स वगैरह के बारे में स्टडी करते हैं, अर्थ क्रस्ट में जो मिनरल्स मिलते हैं उन सभी के बारे में जो स्टडी करते हैं उनको जियोलॉजिस्ट बोलते हैं। तो ये बेसिकली एक जियोलॉजिस्ट थे। अब इन्होंने भी एक जितने भी elements थे उस टाइम पे उनको अरेंज किया, ठीक है, अरेंज किया इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में, जितने भी elements थे उनको इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में अरेंज किया और इन्होंने एक सिलेंड्रिकल periodic table बनाई। इन्होंने कैसे किया, एक सिलेंड्रिकल फॉर्म में या सिलेंडर के ऊपर elements को इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, ठीक है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया। और इन्होंने अरेंज किया तो जो इसका फायदा क्या हुआ सिलेंड्रिकल टेबल में जब इन्होंने इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में अरेंज किया तो इन्होंने देखा कि एक फिक्स सर्टेन टाइम पीरियड के बाद में क्या हो रहा है, पीरियोडिक रिकरेंस आ रही है। पीरियोडिक रिकरेंस का मतलब जैसे एक सर्टेन डिस्टेंस के बाद में या सर्टेन उस सिलेंडर को घुमाते हैं, मतलब उस सिलेंडर को थोड़ा सा घुमाते हैं तो सर्टेन उसके रोटेशन के बाद में, सर्टेन रोटेशन के बाद में पीर जो प्रॉपर्टीज हैं फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज उनमें रिकरेंस आ रही है, मतलब वो अपने आप को रिपीट कर रही हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पे दो तीन तरह के क्वेश्चंस बनते हैं। यहाँ पे क्या पहला क्वेश्चन बनेगा कि सिलेंड्रिकल periodic table किसने बनाई, तो A E B D D Chan Curtius. एक तो नाम ही इसका इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा अटपटा नाम है लेकिन नाम इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
दूसरा क्वेश्चन बनेगा कि भाई इन्होंने जो डीचान कॉर्टियस ने जो सिलेंड्रिकल टेबल बनाई वो किसके ऊपर बेस्ड थी, तो वो इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऊपर बेस्ड थी, मतलब उसका बेसिस क्या था, एटॉमिक वेट ही बेसिस था। क्लियर है? तो अभी तक हमने दो तीन दो पढ़ी हैं, है ना। स्टार्टिंग वाला तो फिजिकल प्रॉपर्टीज के ऊपर बेस्ड था लेवोशियर का, डॉबरेनियर और A E B, A E B डीचान कॉर्टियस जो है उन दोनों का ही क्लासिफिकेशन किसके ऊपर बेस्ड है, एटॉमिक वेट के ऊपर बेस्ड है। क्लियर है? नेक्स्ट फोर्थ जो है वो है आपका Newlands octave rule. Newland octave rule काफी इंपॉर्टेंट है। न्यूलैंड की थोड़ी सी हिस्ट्री मैं आपको बता दूं। न्यूलैंड ऑक्टेव लॉ जो है इन्होंने एक तरह से क्या कर सकते हैं, मतलब जो एलिमेंट डिस्कवर हुए थे उन सभी के elements के एटॉमिक मास को थ्योरेटिकल ही लिया, मतलब थ्योरेटिकल से मतलब इन्होंने कोई प्रैक्टिकल नहीं किया, दूसरे लोगों ने एक्सपेरिमेंट्स में जो एटॉमिक वेट कैलकुलेट किए थे elements का उन्हीं को इन्होंने लिया और लेने के बाद में क्या किया, उनको इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में अरेंज किया। जितने भी elements थे उस टाइम पे उन सभी को इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में अरेंज किया। लगभग इन, इन्होंने जो, जब इन्होंने ये काम किया था लगभग 31 elements या 32 एलिमेंट डिस्कवर हो चुके थे उस टाइम पे, ठीक है। अब इनके साथ में ट्रेजेडी, इन्होंने बहुत अच्छा क्लासिफिकेशन दिया। मेंडलीव वाला क्लासिफिकेशन था वो लगभग ऐसा ही था, ठीक है, लगभग, एग्जैक्टली नहीं बोलूं, लगभग। लेकिन इन्होंने जब उस क्लासिफिकेशन को जब रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन है ना, वहां पे इन्होंने प्रेजेंटेशन दिया तो इनको बहुत ज़्यादा बेइज्जत किया गया कि इस तरह का कोई क्लासिफिकेशन या इस तरह का कोई सोच भी कैसे सकता है। लेकिन वहीं बाद में उसी सोसाइटी ने इनको नोबेल, उन्होंने अपने जो हाईएस्ट प्राइज होता है, नोबेल प्राइज तो नहीं, हाईएस्ट जो प्राइज होता है उससे इनको अवार्ड भी दिया, ठीक है। बहुत साल बाद दिया, इनफैक्ट जब मेंडलीव periodic table डिस्कवर हो चुकी थी उसके बाद में जब लोगों को समझ में आया कि ये इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के अकॉर्डिंग जब इन्होंने जिस तरह का क्लासिफिकेशन दिया है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट और काफ़ी अच्छा था, जो मेंडलीव ने दिया लगभग वैसा ही था, इसको तो अप्रिशिएट करते तो यहाँ पे बहुत पहले ही इस तरह की periodic table बन जाती जो मेंडलीव ने बनाई है। लेकिन उस टाइम पे इनको एनकरेजमेंट नहीं मिला था तो इन्होंने इनका भी क्लासिफिकेशन बहुत ज़्यादा पॉपुलर नहीं हो पाया। क्या था इनका क्लासिफिकेशन, मैं जो मैंने बताया, इन्होंने क्या किया, elements को इनके एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया, यानी कि इनकी periodic table या न्यूलैंड ऑक्टेव रूल का भी बेसिस जो है वो क्या है, एटॉमिक वेट ही है। इन, इन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया है, according to Newland every eighth element show properties to first element like octave of music या म्यूजिकल वोवल नोट्स। इन्होंने जो elements का रिकरेंस या elements की पीरियडिसिटी को एक्सप्लेन किया वो किसके अकॉर्डिंग एक्सप्लेन किया, ऑक्टेव ऑफ म्यूजिक, है ना, म्यूजिक के जो सुर होते हैं, सात सुर होते हैं, उससे एक्सप्लेन किया। उन्होंने कहा कि जो म्यूजिकल वोवेल नोट्स होते हैं वो सेवन होते हैं, जैसे सा रे गा मा पा धा नी। अब ये सेवन है, यहाँ से देखो काउंट करो, one two three four five six seven, seven हो गए ना। अब सेवन के बाद में एट्थ जो नोट आएगा वो क्या आएगा, सा ही आएगा, जैसे जो कि फर्स्ट वाला जो नोट है, यानी कि फर्स्ट और एट्थ नोट जो है म्यूजिकल, म्यूजिक ऑक्टेव में या म्यूजिकल वोवेल नोट्स में, वो फर्स्ट और एट्थ सेम है। इसीलिए अगर हम इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट के ऑर्डर में अगर elements को अरेंज करेंगे तो फर्स्ट एलिमेंट एट्थ एलिमेंट के साथ में सिमिलरिटी शो करेगा। ये इन्होंने किसने बताया, न्यूलैंड ने बताया। ये लॉजिक कोई मतलब ठीक लॉजिक नहीं था, लेकिन ये जो इनका जो अटेम्प्ट था वो अच्छा अटेम्प्ट था, है ना। अगर इसको लॉजिकल चीज़ों से एक्सप्लेन करते तो ये ही काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हो सकता था, लेकिन इन्होंने कैसे म्यूजिकल वोवल नोट से इसको कंपेयर करके जो लॉजिकल वाली बात थी वो उसको ख़त्म कर दिया। अब इन्होंने क्या इस, इनके साथ में उस टाइम पे कुछ अच्छी भी चीज़ें थी कि ये क्लासिफिकेशन या ये वाला जो उनका इंसिडेंस है या ये वाला जो कंपैरिजन है वो सक्सेसफुल हो पाया। जैसे इन्होंने स्टार्ट किया लिथियम से, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, और यहाँ पे एट्थ पे अगर आप देखोगे तो अभी तो आ जाता है फ्लोरीन के बाद में क्या आता है, नियॉन आता है, लेकिन उस टाइम पे जब इन्होंने न्यू, न्यूलैंड ने ऑक्टेव लॉ दिया था उस टाइम पे नोबल गैस की डिस्कवरी नहीं हुई थी। नोबल गैस जो है वो डिस्कवर नहीं हुई थी, नोबल गैस नहीं डिस्कवर हुई थी। अब नोबल गैस डिस्कवर नहीं हुई थी तो एट्थ एलिमेंट कौन सा आ जाएगा, अगर इसको देखें तो सोडियम आ जाएगा एट्थ एलिमेंट, है ना। One two three four five six seven eight, eight element sodium आ गया। फर्स्ट एलिमेंट लिथियम है, तो लिथियम और सोडियम जो होते हैं वो दोनों उनकी प्रॉपर्टीज होती हैं सेम होती हैं। फिर आगे जैसे जैसे चले तो यहाँ पे अगेन यहाँ पे आर्गन आना चाहिए तो नहीं थी, खत्म हो गई थी, मतलब डिस्कवरी नहीं हुई थी। तो उसके बाद कौन सा आया, एट्थ एलिमेंट, सोडियम के बाद में अगेन पोटेशियम आया। तो कहने का मतलब क्या है, ये सारे के सारे एलिमेंट सेम थे। इसके अलावा यहाँ पे ये बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, इनकी प्रॉपर्टीज भी सेम है, बोरोन और एल्यूमिनियम की भी सेम है, इनकी भी सेम है। अच्छा, यहाँ पे मैंने सिर्फ यहाँ ट्वेंटी atomic number तक ही बनाया है, atomic number बोल रहा हूँ, एटॉमिक मास नहीं बोल रहा हूँ मैं, ठीक है, यानी कि कैल्शियम तक ही मैंने बनाया है। इसके आगे भी कुछ elements और भी थे जो न्यूलैंड ने अपनी periodic table में लिखे थे, मैंने वो यहाँ पे नहीं लिखे, NCERT में भी नहीं लिखे, ठीक है। क्यों नहीं लिखे, उसका रीजन क्या है कि ये वाला जो इनका जो क्लासिफिकेशन का ये वाला जो लॉजिक है वो सिर्फ कैल्शियम तक के लिए एप्लीकेबल है, आगे वाले में ये एप्लीकेबल होगा ही नहीं, आगे वाले में ये एप्लीकेबल हो ही नहीं रहा है। और इन्होंने क्या किया, कई सारी चीज़ें इन्होंने अपनी periodic table में कुछ भी इलॉजिकल चीज़ें भी लगाई थी, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ वही चीज़ें बताई जो जहाँ तक ये एप्लीकेबल है।
तो क्या क्या डिमेरिट्स हो गई भाई इसकी? डिमेरिट्स की अगर लिमिटेशंस की बात करें तो सबसे पहले है, पहला जो मैंने अभी बता ही दिया कि कैल्शियम तक के लिए ये, ये वैलिड है। कैल्शियम से आगे वाले elements जो हैं स्कैंडियम यानी कि ट्रांजिशन एलिमेंट आ जाते हैं, है ना। क्या होते हैं ट्रांजिशन elements मैं बाद में बताऊंगा आपको, है ना। तो ये कैल्शियम तक के लिए ही वैलिड है, पहली बात। दूसरी बात जो है वो है discovery of inert gas, change the sequence. Inert gas की डिस्कवरी है ना, देखो यहाँ पे मैंने बताया कि जैसे ही इनर्ट गैस की डिस्कवरी हुई, यहाँ पे नियॉन आ जाएगा और यहाँ पे आर्गन आ जाएगा। जैसे ही अगर इनकी डिस्कवरी हुई तो ये यहाँ पे इस तरह से रखे जाएंगे, और एट्थ एलिमेंट जो है लिथियम का, लिथियम के साथ में एट्थ एलिमेंट कौन सा होगा, नियॉन। और ये इन दोनों की ही प्रॉपर्टीज क्या होंगी, बिल्कुल अलग अलग। लिथियम जो है बहुत ज्यादा रिएक्टिव है, हाईली रिएक्टिव है, नियॉन इनर्ट है बिल्कुल। तो एट्थ वाला जो रूल है यानी ऑक्टेव वाला रूल है वो क्या हो जाएगा, इनका फेल हो जाएगा। तो ये जैसे डिस्कवरी हुई elements की तो सीक्वेंस ही चेंज हो जाएगा, और सीक्वेंस चेंज होगा तो ये ऑक्टेव रूल जो है वो क्या हो गया, फेल हो गया। क्लियर? तो दो लिमिटेशन की वजह से, दो लिमिटेशंस थी मेन मेन, और भी हैं इसके, लेकिन मेन दो लिमिटेशन थी जिसकी वजह से ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर भी नहीं हुआ, बहुत ज़्यादा आगे एक्सटेंड भी नहीं हुआ, ठीक है। नेक्स्ट है लोथर मेयर कर्व, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है। मेंडलीव और लोथर मेयर इन दोनों ने सेम टाइम पे काम किया है ना। पहली बात तो ये सेम टाइम पे काम किया। इन्होंने क्या किया, लोथर मेयर ने क्या किया, he plotted the curve between physical properties like atomic volume, melting point, boiling point etcetera versus atomic weight. यानी कि एक एक्सिस पे इन्होंने क्या लिया, एटॉमिक वेट लिया, यहाँ पे क्या ले लिया, एटॉमिक वेट, और यहाँ पे फिजिकल प्रॉपर्टी ले ली। अब फिजिकल प्रॉपर्टी जैसे यहाँ पे क्या ले ली, मैं एक ले लेता हूं एटॉमिक वॉल्यूम, है ना। कोई दूसरा ग्राफ बनाया तो यहाँ पे तो ये एटॉमिक वेट रखा ही, एटॉमिक वॉल्यूम की जगह क्या कर दिया, चेंज कर दिया, मेल्टिंग पॉइंट चेंज कर दिया, एटॉमिक वॉल्यूम की जगह बॉइलिंग पॉइंट ले लिया, या फिर और कोई फिजिकल प्रॉपर्टी ले ली, ठीक है। तो ऐसे इन्होंने क्या किया, ग्राफ प्लॉट्स किए। And he observed elements of same property occupy same position on the curve. जो एक टाइप के एलिमेंट है उनकी पोजीशन सेम होगी, कैसे सेम होगी देखना। जैसे यहाँ पे एक ग्राफ में यहाँ पे दे रखा है कि एटॉमिक वॉल्यूम और एटॉमिक वेट के बीच में ग्राफ इन्होंने प्लॉट किया, तो ग्राफ कुछ इस तरह से आया है, इस तरह का। एग्जैक्टली ये नहीं है, है ना, मैंने थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिखा है, ग्राफ थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो इस तरह का ग्राफ आया, मतलब है ना, जिगजैग टाइप का ही बोल सकते हो, ये इस तरह का ग्राफ आया, आगे भी इस तरह से चलता चला जाएगा, ठीक है, इस तरह का, ठीक, ये इस तरह का आगे ग्राफ बनता चला गया, ठीक। अब इन्होंने क्या बोला था कि सेम टाइप के element of the same properties occupy same position, same type के एलिमेंट सेम पोजीशन ऑक्यूपाई करेंगे। अब पोजीशंस अगर इसमें ग्राफ में देखेंगे तो आपको मिलेगा कि एक तो ये पीक वाली पोजीशंस हैं, ये टॉप वाली पोजीशंस हैं, ये वाली, एक ये बॉटम वाली पोजीशंस हैं, ये वाली बॉटम वाली पोजीशंस हैं। एक ये ऊपर चढ़ने वाली लाइन है, इस तरह से ऊपर जाने वाली। एक ये नीचे आने वाली लाइन है, ये फिर ऊपर चढ़ने वाली लाइन है, ये फिर नीचे आने वाली लाइन है। तो यानी कि यहाँ पे अलग अलग पोजीशंस हैं। इन्होंने क्या देखा, जब मैं इसने लोथर मेयर ने देखा कि टॉप वाले जो पोजीशंस हैं, देखो यहाँ पे ये टॉप वाली पोजीशन, ये टॉप वाली पोजीशंस, इन टॉप वाली पोजीशंस पे जो elements हैं, जैसे लिथियम आया, सोडियम आया, पोटेशियम आया, रूबिडियम आया, सीजियम आया, they all are known as alkali metals. इनको क्या बोलते हैं? एल्कली मेटल्स। और इन सभी की प्रॉपर्टीज जो होती हैं वो कैसी होती हैं? सेम होती हैं। यानी कि टॉप पोजीशन जो है इस ग्राफ में वो एक टाइप के elements ने ऑक्यूपाई किया और उनको हम एल्कली मेटल्स बोलते हैं। ठीक है, इनको मॉडर्न periodic table अभी के हिसाब से अगर मैं थोड़ा सा बात करूं तो ये जो elements हैं, टॉप वाली जो पोजीशन है वो मॉडर्न periodic table के हिसाब से मैं बात करूं तो अभी कौन से में फर्स्ट ग्रुप, ग्रुप नंबर वन को ऑक्यूपाई करते हैं। ठीक है, टॉप। दूसरा जो था इन्होंने क्या बोला कि आगे चलें बॉटम पे, बॉटम ये बॉटम कौन सा, यहाँ पे ये वाला बॉटम पार्ट, बॉटम वाले पार्ट पे मेटलॉइड्स हैं। बॉटम वाले पार्ट पे कौन से हैं? मेटलॉइड, जैसे बोरोन हुआ, सिलिकॉन हुआ, जर्मेनियम हुआ, आगे है ना, इस तरह के आर्सेनिक हुआ, इस तरह के elements जो मेटलॉइड्स थे वो सारे के सारे इस, इस ग्राफ के बॉटम में आ रहे थे। ठीक, तीसरा है descending arm and ascending arm. Descending arm का मतलब क्या है? डिसेंडिंग का मतलब देखो ये वाला नीचे की तरफ जाता है उसको बोलते हैं डिसेंडिंग, नीचे की तरफ जो जाते हैं डिसेंडिंग। अब इसको मत बोलना डिसेंडिंग, क्योंकि हम आगे जब बढ़ेंगे तो ये तो असेंडिंग हो जाएगी, है ना, असेंडिंग, और ये वाली जो होगी ये डिसेंडिंग होगी। ये बॉटम हो गया, फिर ये असेंडिंग हुआ, असेंडिंग, ये टॉप आया, फिर इसके बाद डिसेंडिंग, इस तरह से ये बॉटम, फिर अगेन असेंडिंग, टॉप आएगा, फिर डिसेंडिंग। तो कहने का मतलब क्या है, ये जो डिसेंडिंग वाली लाइंस हैं, डिसेंडिंग वाली लाइन नीचे की तरफ जो आ रही हैं लाइंस, उनके ऊपर एक अलग टाइप के elements थे और वो एलिमेंट कौन से आए? एल्कली अर्थ मेटल्स। मतलब डिसेंडिंग लाइन जो होगी, मैं डिसेंडिंग आर्म, डी ए मतलब डिसेंडिंग आर्म, इस पे कौन से ग्रुप के elements रखे गए? टू सेकंड ग्रुप के elements आए। अभी मॉडर्न periodic table में जो सेकंड ग्रुप में रखे हुए हैं वो एलिमेंट कहाँ आए? डिसेंडिंग आर्म पे आए। और असेंडिंग आर्म, असेंडिंग आर्म मतलब जो ऊपर चढ़ रही है, ऊपर जा रही है, ये वाली है ना, ये वाली ऊपर जा रहे हैं जो, इनके ऊपर कौन से आए? हेलोजन्स, जैसे फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन। ये हेलोजन्स जो हैं वो आपके असेंडिंग आर्म के ऊपर आए। असेंडिंग आर्म अगर मैं बोलूं तो असेंडिंग आर्म के ऊपर अभी का जो हेलोजन्स अभी कौन से ग्रुप में रखे गए हैं? ग्रुप नंबर 17। तो यहाँ पे लोथर मेयर ने, वैसे तो ये ग्राफ जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन इस पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है कि एक टाइप के elements आगे भी अगर इस ग्राफ को और भी कोई आ, आपके पास एलिमेंट डिस्कवर होता है तो इसकी पोजीशन आप इस ग्राफ में रखिए और उसकी पोजीशन से आप क्या आइडिया लगा सकते हो कि उस एलिमेंट की प्रॉपर्टीज किससे मैच करेंगी।
तो यहाँ से इस तरह के काम जो है वो किसने किए, लोथर मेयर ने किए। इस तरह के ग्राफ प्लॉट लोथर मेयर ने किए। क्लियर है, समझ में आया? आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट, इस, इसकी जो, जो इन्होंने ग्राफ प्लॉट किए उसके बेसिस पे इन्होंने एक क्या दिया, on the basis of this curve Lothar Meyer concluded. Lothar Meyer ने एक कंक्लूजन दिया कि physical properties of element are periodic function of their atomic weight. अच्छा, ये कंक्लूजन आपको दिख रहा होगा, आपको सुनाई लग, आ, मतलब कुछ अलग ऐसा सुनाई दे रहा होगा जैसा आपने पहले सुना हुआ है। कहाँ पे सुना हुआ है? मेंडलीव Periodic Law भी यही था। मैंने आपको पहले ही बताया था कि लोथर मेयर और मेंडलीव ने लगभग सेम टाइम पे काम किए थे और कंक्लूजन भी लगभग सेम थे, लेकिन इन्होंने ग्राफ के फॉर्म में ये चीजें बनाई थी। ग्राफ को पढ़ना समझना थोड़ा सा डिफिकल्ट होता है, इसलिए ये ज्यादा पॉपुलर नहीं हुआ। लेकिन उन्होंने ये बता ही दिया कि फिजिकल प्रॉपर्टीज होते हैं वो किसके पीरियोडिक फंक्शंस होते हैं, एटॉमिक वेट के। क्योंकि इन्होंने जब ये ग्राफ प्लॉट किया ना, ये एक फिजिकल प्रॉपर्टी है एटॉमिक वेट, एटॉमिक वेट एक फिजिकल प्रॉपर्टी है और एटॉम, सॉरी एटॉमिक वॉल्यूम एक फिजिकल प्रॉपर्टी है, और एटॉमिक वेट के साथ में इन्होंने जब ग्राफ प्लॉट किए तो एक सेम टाइप के पोजीशंस पे सेम टाइप के elements आ रहे थे, इसी से इन्होंने कंक्लूड किया ये वाला। ठीक है, यहाँ पे ध्यान देना कि the conclusion of Lothar Meyer was similar to Mendeleev's periodic table, मैंने बता ही दिया, but his work was not published before Mendeleev. Mendeleev के काम से पहले इसका पब्लिश नहीं हुआ था या उतना पॉपुलर नहीं हुआ। ठीक है, इसीलिए मेंडलीव periodic table ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अभी तक की जितनी भी हमने पढ़ी है उन सब में मोस्ट इंपॉर्टेंट जो periodic table है वो कौन सी है आपकी, मेंडलीव periodic table, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इवन अभी जो हम periodic table पढ़ते हैं, long form of periodic table जो पढ़ते हैं वो भी लगभग इसके ऊपर ही बेस्ड है। कैसे है अभी मैं बता दूंगा आपको। शॉर्ट में मैं इसको इस तरह से लिख दूंगा, एम ई पी टी मतलब मेंडलीव periodic table. ठीक है, मेंडलीव periodic table किसके ऊपर बेस्ड है? Mendeleev periodic table is based, uh, based on Mendeleev's periodic law. Mendeleev periodic law क्या होता है भाई? मेंडलीव periodic Law होता है physical and chemical properties of elements are periodic function of their atomic weight. पढ़ा हुआ है आप लोगों ने, बिल्कुल। यही कंक्लूजन किसने दिया था? लोथर मेयर ने दिया था। एग्जैक्ट सेम थे लेकिन टाइम का फर्क था। लोथर मेयर का बाद में हुआ था, काम दोनों ने सेम टाइम पे किए थे, पब्लिकेशन पब्लिश जो हुआ था लोथर मेयर का बाद में हुआ। दूसरा, लोथर मेयर के साथ में कोई बहुत ज्यादा अच्छी चीजें नहीं थी, मतलब थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था वो, इसलिए पॉपुलर कम हुआ। सिंपल चीजें ज्यादा पॉपुलर होती हैं। मेंडलीव की जो periodic table थी वो कंपेरेटिवली लोथर मेयर के सिंपल थी। ठीक है, और उन्होंने ये Periodic Law दिया। और इस Periodic Law के ऊपर ही बेस्ड था क्या, मेंडलीव periodic table. थोड़ी सी मेंडलीव periodic table के बारे में भी बात कर लेते हैं। मेंडलीव ऐसा ही नहीं है कि उन्होंने बिना मेहनत के ही सब कुछ पॉपुलैरिटी मिल गई, इन्होंने भी खूब सारी मेहनत की। खूब सारी मेहनत कैसे की? जब मेंडलीव ने अपनी periodic table बनाई थी तो उस टाइम पे 63 elements थे, जिनमें से नोबल गैस उस टाइम पे नहीं डिस्कवर हुई थी। एक्सक्लूडिंग, एक्सक्लूडिंग मतलब इसमें 63 elements में नोबल गैस नहीं थी। तो मेंडलीव ने जब 63 अपनी periodic table या ये काम स्टार्ट किया तो 63 elements के साथ में काम स्टार्ट किया था, ठीक है। अब इन 63 elements के जितने भी हैं उन सभी का इन्होंने क्या निकाला था, एटॉमिक वेट कैलकुलेट किया। प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली एटॉमिक वेट सबसे पहले किसने कैलकुलेट किया था, मेंडलीव periodic table ने, periodic table बनाने के लिए। अभी तक क्या हो रहा था, जितने भी लोग थे, अभी तक जितने भी साइंटिस्ट थे, उन सबने क्या किया था, किसी ने एलिमेंट की डिस्कवरी की, जैसे सोडियम की डिस्कवरी किसी साइंटिस्ट ने जिसने भी स्टडी की, सोडियम का एटॉमिक वेट बता दिया कि सोडियम का एटॉमिक वेट कितना होता है, 23 होता है। उन्होंने बस ले लिया, उन्होंने इसको वेरीफाई नहीं किया लेबोरेटरी में दोबारा से। लेकिन मेंडलीव ने क्या किया, जितने भी 63 elements हैं उन सभी के सैंपल्स कलेक्ट किए। सैंपल्स कलेक्ट करने के बाद में उन्होंने हर एक एलिमेंट का वेट लेबोरेटरी में अपने आप से चेंज, चेक किया और फिर उनको अरेंज किया 63 elements को एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में। समझ में आया? <clears throat> और उन्होंने क्या देखा, फिर उनको अरेंज किया और इस इन्होंने मेंडलीव का जो मेन फोकस था वो किसके ऊपर था, प्रॉपर्टीज के ऊपर फोकस था कि भाई जब आप एक टेबल के फॉर्म में इसको अरेंज करेंगे तो एक, एक जो ये, ये वाला जो आ रहा है, एक वाला, एक कॉलम जो है उसमें सेम प्रॉपर्टीज के elements आने चाहिए। या आप, आप रख ऐसे रहे हो elements को इंक्रीजिंग ऑर्डर में रख रहे हो, ठीक है, लेकिन एक एलिमेंट, एक जो कॉलम है उस कॉलम में, एक कॉलम में एक ही प्रॉपर्टी या सेम टाइप के प्रॉपर्टीज के एलिमेंट आने चाहिए, यानी कि प्रॉपर्टीज के ऊपर उनका बहुत ज्यादा एम्फेसिस था। रखा उन्होंने एटॉमिक वेट के इंक्रीजिंग ऑर्डर में, लेकिन एम्फेसिस किसके ऊपर ज्यादा था, प्रॉपर्टीज, मतलब एक कॉलम में सेम टाइप के elements आने चाहिए। क्लियर? अच्छा, यहाँ पे दो तरह की चीजें यहाँ पे मिली। एक तो क्या मिला भाई, यहाँ पे देख, देखी गया हॉरिजॉन्टल रो, रो इस तरह से जो आप लिखते हो वो रो ही होती हैं और हॉरिजॉन्टल होती है, ठीक है, ये हॉरिजॉन्टल रोज हुआ। हॉरिजॉन्टल रोज को मेंडलीव ने क्या बोला, सीरीज बोला, बाद में इनको पीरियड्स बोला गया। मेंडलीव ने क्या बोला था, सीरीज। इनिशियल जब मेंडलीव periodic table बनाई गई तो उसमें 6 सीरीज थी। कितनी सीरीज थी टोटल, 6 सीरीज, ठीक है। बाद में ये सेवंथ हो गई, सेवन हो गई थी। अच्छा, ये जो हॉरिजॉ-, वर्टिकल जो कॉलम है, वर्टिकल कॉलम, इनको उन्होंने बोला ग्रुप या फिर फैमिली। इनिशियली फैमिली बोला गया था, फिर बाद में ग्रुप्स हो गए, ठीक है। टोटल कितने थे मेंडलीव periodic table में, 8।
एट फैमिलीज थी या एट ग्रुप्स थे और उनका नंबरिंग कैसे की था, first second third fourth fifth eighth तक किया, मतलब रोमन में नंबरिंग की। ये जो है वो कैसा है, रोमन लेटर्स में नंबरिंग है, ठीक है, ऐसे इंग्लिश नंबर में नहीं है, ऐसे वन टू थ्री इस तरह से नहीं है, ठीक है, one first second third fourth fifth इस तरह की नंबरिंग किसकी थी, ग्रुप्स या फैमिलीज की थी, ठीक है। आगे वाली चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है यार, ये वाली बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि वन से लेके सेवंथ तक जो ग्रुप्स थे वो किसमें डिवाइडेड थे, दो सब ग्रुप में, ए एंड बी में। और एट्थ वाला जो ग्रुप था उसमें टोटल नाइन एलिमेंट थे, तीन रोज में रखे हुए थे। कैसे, इसको थोड़ा सा समझ लीजिए, जो periodic table है उसी से समझा देता हूं मैं यहाँ। तो elements का अरेंजमेंट जो है मेनली periodic table में वो कुछ इस तरह का है। ये मेनली periodic table आपकी NCERT में दी हुई है, लेकिन यहाँ पे इनिशियल जो मेनली periodic table थी उसमें जीरो ग्रुप नहीं था, यानी कि ये फर्स्ट वाला जो कॉलम है वो इनिशियल वाले में नहीं था, बाद में ये ऐड हो गया था। यहाँ पे जो ग्रुप्स की मैं बात बता रहा हूं वो है आपके फर्स्ट से लेके यहाँ पे एट्थ तक के ग्रुप है, फर्स्ट से लेके और सेवंथ तक के ये ए और बी में सब डिवाइडेड है। ए और बी में सब डिवाइडेड का मतलब क्या है, हर एक आप बॉक्स में आप देखो, यहाँ चाहे एक इस बॉक्स में देखते हैं, यहाँ पे पोटेशियम लिख रहा है और यहाँ पे कॉपर लिख रहा है, यानी कि ये जो है पोटेशियम जो है वो आपके फर्स्ट ए का एलिमेंट है और ये कॉपर जो है वो आपके सेकंड फर्स्ट बी का एलिमेंट है। इसी तरह से ये भी ए और बी में सब डिवाइडेड है, लिखा हुआ नहीं है लेकिन एक्चुअल में उन्होंने ए और बी में सब डिवाइड किया था, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आगे इस, इसमें देखो कैल्शियम वाले, इसमें देखो यहाँ पे कैल्शियम लिखा हुआ है, इसको ऐसे लाइन चाहे बीच में से खींच दो, इन्होंने बीच में लाइन खींची नहीं थी, लेकिन यहाँ पे इस तरह का ये कैल्शियम यहाँ पे है और जिंक यहाँ पे, यानी कि कैल्शियम जो है वो सेकंड ए का एलिमेंट है और जिंक जो है वो सेकंड बी का एलिमेंट है, ठीक। आगे भी ये ए और बी में सब डिवाइडेड है अप टू सेवंथ। एट्थ वाले में क्या है, एट्थ वाले में तीन तीन एलिमेंट रखे हुए हैं। देखो ध्यान से, यहाँ पे आयरन, यहाँ पे आयरन है, कोबाल्ट है, निकल है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे रूथेनियम है, रोहोडियम है और पैलेडियम है, और तीसरा है ऑस्मियम है, यहाँ पे इरिडियम है और प्लेटिनम है, ठीक है। तो यहाँ पे ये एलिमेंट तीन तीन के ग्रुप में तीन रोज में, आप देखो एक दो और तीन, तीन रोज में रखे हुए एट्थ में। एट्थ को ए और बी में सब डिवाइड नहीं किया गया था, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज और याद रखना, जो सब ग्रुप ए था उसमें जनरली कौन से elements थे, नॉर्मल elements. नॉर्मल elements क्या होते हैं, ये सारे के सारे पार्ट हैं आपके मॉडर्न periodic table के। क्या है ये डेफिनेशन हम बात करेंगे, है ना। जो ऐसे elements जो अपने ग्रुप के सारी की सारी प्रॉपर्टीज को शो करते हैं उनको नॉर्मल elements बोल देते हैं, ठीक है। या यूं कहें जिनके outer most shell, valence shell incomplete fill होते हैं उनको नॉर्मल सेल बोलते हैं। हो सकता है अभी समझ में नहीं आ रहा हो, आपको मॉडर्न periodic table पढ़ाऊंगा तब सारी चीजें समझाऊंगा। बस यहाँ पे एक चीज याद रख लो कि सब मेंडलीव periodic table के सब ग्रुप ए में नॉर्मल elements थे और मेंडलीव periodic table के जो सब ग्रुप बी थे, जहां पे भी बी आ रहे हैं, ये वाले बी जितने भी हैं, हैं उन सब में कौन से elements थे? ट्रांजिशन एलिमेंट। ट्रांजिशनल एलिमेंट को D-block एलिमेंट बोल सकते हो जनरली, है ना। इसमें भी ग्लिच है थोड़ा सा, वो आगे डेफिनेशंस में मैं आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। थोड़ा सा आप अभी बस इतनी सी बात याद रखो कि सब ग्रुप बी के एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है, सब ग्रुप ए के एलिमेंट आपके कौन से एलिमेंट हैं, सब ग्रुप बी के एलिमेंट ट्रांजिशन एलिमेंट है और सब ग्रुप ए के एलिमेंट नॉर्मल elements हैं। क्लियर? चलिए अब मेंडलीव periodic table की मेरिट और डीमेरिट्स की बात कर लेते हैं। मेरिट्स तो आपको दिख ही रहा है कि 63 elements थे उस टाइम पे और उन सभी को एक लॉ के बेसिस पे अभी तक कोई डिफाइन नहीं कर पाया था या अरेंज नहीं कर पाया था, इन्होंने कर दिया। यानी कि सिस्टमेटिक स्टडी ऑफ elements, पहली बार एक सिस्टमेटिक जितने भी नोन एलिमेंट थे उन सभी नोन elements की सिस्टमेटिक स्टडी करने के लिए एक टेबल बन पाई, पहली, पहला अचीवमेंट। सेकंड अचीवमेंट था प्रिडिक्शन ऑफ न्यू elements, यानी कि उस टाइम पे जो एलिमेंट डिस्कवर नहीं हुए थे जैसे जर्मेनियम, गैलियम, स्कैंडियम, टेक्नीशियम, इनके बारे में भी मेंडलीव ने फोरकास्टिंग कर दिया। इनकी प्रॉपर्टीज, फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज जो हैं वो प्रिडिक्ट करके बता दी कि स्कैंडियम कैसा होगा, गैलियम की क्या-क्या प्रॉपर्टीज होंगी, बहुत सारी प्रॉपर्टीज इन्होंने क्या कर दी, फोरकास्ट कर दी। और ये ही एक मिरेकल पॉइंट था जिसकी वजह से मेंडलीव periodic table की पॉपुलैरिटी बहुत ज्यादा बढ़ी हुई। कैसे इन्होंने पता किया, देखो बहुत सिंपल है। जैसे इस periodic table को देखो, इन्होंने क्या किया था, इन्होंने बोला था कि एक जो ग्रुप रहेगा, कोई एक ग्रुप है, ग्रुप के जितने भी एलिमेंट होंगे उन सभी की प्रॉपर्टीज कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, ठीक है। उन्होंने सेम प्रॉपर्टीज वाले elements को एक ग्रुप में रखा। अब ग्रुप में जैसे जैसे अब और दूसरी चीज क्या की, इंक्रीजिंग ऑर्डर में elements को अरेंज किया, इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज किया। बहुत सिंपल तरीका है, देखना ध्यान से। अब इन्होंने क्या किया, यहां पे मैं थोड़ा सा हटा देता हूं। यहां पे इन्होंने क्या किया होगा, इन्होंने क्या किया, देखा कि भाई कैल्शियम है, कैल्शियम का atomic number जो होता है वो 40 है, और उसके बाद में नेक्स्ट जो एलिमेंट उस टाइम पे रखा हुआ था या मिला था वो था 48 वाला। तो ये जो जनरल पैटर्न था, यूजुअल पैटर्न जो था, उससे बहुत ज्यादा डिफरेंस था, यानी कि 8 का डिफरेंस बहुत ज्यादा डिफरेंस आ रहा था। इनिशियली तो कितना आ रहा है, देखो यहाँ पे 1 का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पे 1 का डिफरेंस आ रहा है, यहाँ पे 3 का डिफरेंस आ रहा है, यानी कि 3 4 5 इतने तक का डिफरेंस आ सकता है, 1 से लेके 1 से 2 3 4 मैक्सिमम डिफरेंस इतना आएगा। लेकिन उन्होंने देखा कि 40 के बाद में डायरेक्टली 48 आ रहा है, इसका मतलब क्या है कि बीच में कोई एक एलिमेंट होना चाहिए, और एक एलिमेंट होना चाहिए तो उन्होंने स्कैंडियम के लिए एक स्पेस छोड़ दिया, स्पेस छोड़ दिया। ऐसे ही जब उन्होंने जिंक के बाद में यहां पे देखा, जिंक के बाद में नेक्स्ट जो एलिमेंट था वो आर्सेनिक था, सिक्सटी फाइव के बाद डायरेक्ट ही सेवेंटी फाइव आया। अब 65 के बाद डायरेक्ट 75 यानी कि 10 का गैप, 10 का गैप मतलब उन्होंने बोला कि दो एलिमेंट यहाँ पे रहे होंगे बीच में, तो दो अलग अलग दो गैप छोड़ दिए। ऐसे करके उन्होंने दो गैप, कुछ गैप्स छोड़े। अब इन गैप्स, गैप तो छोड़ दिए, अब इनका प्रेडिक्शन कैसे किया कि किसकी प्रॉपर्टी कैसे होगी। इन्होंने बोला कि भाई, भाई जो अपने ग्रुप के ऊपर वाला एलिमेंट है उसके जैसी एलिमेंट की प्रॉपर्टीज होंगी। जैसे स्कैंडियम किसके ऊपर है, ये बोरोन के बाद में यहाँ पे स्पेस छूटा है ये, यानी कि इस स्कैंडियम की प्रॉपर्टीज जो होंगी वो कैसी होंगी, बोरोन जैसी होंगी। और इसका नाम भी इसीलिए दे दिया ए का बोरोन, बोरोन के बाद वाला, ए का मतलब बाद वाला है ना, आफ्टर। तो बोरोन के बाद वाला जो एलिमेंट है वो उस यहाँ पे स्कैंडियम की जगह उन्होंने नाम लिखा ए का बोरोन। ऐसे ही यहाँ पे गैलियम था। अब गैलियम का प्रॉपर्टीज कैसी होंगी, तो गैलियम किसके नीचे है, एल्यूमिनियम के नीचे, तो गैलियम का नाम दिया ए का एल्यूमिनियम। और प्रॉपर्टीज कैसी बताएँ कि एल्यूमिनियम जैसी कई सारी प्रॉपर्टीज होंगी, ठीक है। हाँ, थोड़ी सी वेरिएशंस होंगी क्योंकि यहाँ, यहाँ पे ये इसके नीचे वाले इसमें हैं, पीरियड में हैं, तो अलग होंगी, तो वो प्रॉपर्टी सारी उन्होंने एक्सप्लेन की। इसी तरह से इन्होंने जर्मेनियम, ये जर्मेनियम, जर्मेनियम का क्या नाम होना चाहिए भाई, ये किसके ऊपर है, ये सिलिकॉन के ऊपर है, तो इनका इसका नाम दे दिया ए का, जर्मेनियम का नाम दिया ए का सिलिकॉन, ठीक है। तो देखो यहाँ पे सारे के सारे मैंने लिखे हैं, ए का सिलिकॉन किसका नाम दिया था, जर्मेनियम का। क्यों दिया मैंने अभी आपको वहां पर बता भी दिया। ए का एल्यूमिनियम किसका नाम दिया, गैलियम का। ए का बोरोन किसका नाम दिया, स्कैंडियम का। ए का मैंगनीज किसका नाम दिया, टेक्नीशियम। ये बात बहुत बाद में डिस्कवर हुआ था, ठीक है। अच्छा, इसका ट्रिक भी है याद रखने के लिए, आप ऐसे याद रखना, सीता गीता, सीता गीता से अलग बीएससी नहीं एमटेक है, ऐसे याद रख लेना, ठीक है। यानी कि कैसे याद रखना है, सीता गीता, सीता का एसआई, गीता का जीई, मतलब ए का सिलिकॉन इज जर्मेनियम, अलग अलग जी ए एक्स्ट्रा लगाना है, ठीक है। अलग का मतलब क्या है, ए का एल्यूमिनियम गैलियम, बीएससी मतलब बोरोन, ए का बोरोन मतलब scandium, M N manganese, manganese A का मैंगनीज, एम जी सॉरी, ए का मैंगनीज क्या होगा, टेक्नीशियम, ठीक है। ए का मैंगनीज यानी कि टेक्नीशियम। तो आप याद रख लेंगे, सीता गीता से अलग बीएससी नहीं एमटेक है, ठीक है। इस तरह से ये ट्रिक भी याद रख सकते हैं। बाकी लॉजिक मैंने आपको बता ही दिया है, लॉजिक किस तरह से आया है, इनका नेम किस तरह से दिया। ए का मतलब होता है आफ्टर, के बाद में, है ना।
थर्ड अगर हम बात करें, थर्ड जो प्रॉपर्टी है वो है correction of doubtful atomic weight of element. ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट मेरिट या प्रॉपर्टी बोल सकते हो किस मेंडलीव periodic table की। बहुत सारे डाउटफुल elements थे, उन डाउटफुल elements का इन्होंने करेक्शन भी किया। जैसे बेरिलियम का पहले एटॉमिक वेट जो है साइंटिस्ट कितना लेके चल रहे थे, थर्टीन पॉइंट फाइव लेके चल रहे थे। अगर थर्टीन पॉइंट फाइव होता तो ये जो है वो उसकी इसकी जो आ, क्या बोलते हैं थर्टीन पॉइंट फाइव होता तो इसकी प्रॉपर्टीज दूसरे ग्रुप के साथ में मैच कर रही थी, लेकिन इन्होंने क्या बोला, प्रॉपर्टीज जो हैं वो इंपॉर्टेंट हैं। बेरिलियम की प्रॉपर्टी मैग्नीशियम वाले ग्रुप से मैच कर रही थी, इसका मतलब इसका एटॉमिक वेट जो है वो कम होना चाहिए। और इन्होंने बाद में जब चेक किया तो बेरिलियम का एटॉमिक वेट जो है वो नाइन निकल के आया। तो ऐसे कई सारे एलिमेंट थे, uranium, beryllium, indium, gold, platinum, इन सभी elements के एटॉमिक वेट अभी तक के जो साइंटिस्ट थे वो गलत कैलकुलेट कर रहे थे, लेकिन इन्होंने प्रॉपर्टीज के बेसिस पे जब इनको इनको अरेंज किया तो इन्होंने देखा कि ये डाउटफुल हैं, दिक्कत है इनमें, तो इन्होंने दोबारा से चेक किया अच्छे से, तो इनके करेक्शंस भी हुए। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था ये, तो ये आप याद रखना इसको, uranium, uranium, beryllium, beryllium, indium, gold और प्लेटिनम, ये ऐसे पांच एलिमेंट हैं जिनके एटॉमिक वेट में मेंडलीव ने करेक्शन भी किया। और लास्ट है पोजीशन ऑफ नोबल गैस। तो भाई यहाँ पे मैंने आपको बताया ही था, ये नोबल गैस इनिशियली नहीं थे, लेकिन ऐसे कितने रैमसे ने ये elements डिस्कवर किए, कई सारे पांच छह एलिमेंट डिस्कवर किए। इन पांच छह elements को बिना किसी पूरी, यहाँ पे देखो, यहाँ पे कोई भी periodic table में डिस्टर्बेंस नहीं है, यहाँ पूरी की पूरी periodic table जैसी थी, जैसी बनाए रखी थी वैसी की वैसी periodic table है, बस एक ग्रुप और ऐड किया, एक कॉलम और लगाया और जितने भी elements थे उन सभी elements को एक जगह रख दिया। इस तरह का अरेंजमेंट कि नया एलिमेंट आया और कई सारे एलिमेंट डिस्कवर किए, इवन एक पूरा का पूरा ग्रुप ऑफ एलिमेंट डिस्कवर हुआ, उसको भी इस periodic table में एक अच्छी जगह मिल पाई। तो ये इसके मेरिट्स थे। मेनली periodic table की कुछ डीमेरिट्स भी थी, जैसे कौन कौन सी डीमेरिट्स थी, जैसे सबसे पहले अगर हम बात करें पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की पोजीशन, हाइड्रोजन कई सारे ग्रुप के एलिमेंट से सिमिलरिटी शो करता है, इसीलिए मेंडलीव एक पर्टिकुलर किसी एक जगह पे इस हाइड्रोजन को प्लेस नहीं कर पाए। इसीलिए उन्होंने क्या किया, जो टेबल है उसके सबसे टॉप पे अलग से इसको क्या दे दिया, एक प्लेस दे दिया, यानी कि देखने में ऐसा लगता है कि फर्स्ट जो ग्रुप है उसी में रखा हुआ है, लेकिन ये सबसे टॉप पे अलग ही रख दिया गया है। हाइड्रोजन की पोजीशन इसलिए डिसाइड नहीं हो पाती है क्योंकि कई सारे एलिमेंट से ये प्रॉपर्टीज सिमिलरिटी शो करता है, जैसे फर्स्ट ग्रुप के एलिमेंट के साथ में भी करता है, है ना, कुछ प्रॉपर्टीज जो है हेलोजन ग्रुप के साथ में भी करता है, और कुछ प्रॉपर्टीज जो है वो कार्बन के साथ में भी करता है। हाइड्रोजन पूरा एक अलग चैप्टर है, इसके बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। बाकी इसकी पोजीशन अभी तक इनफैक्ट मॉडर्न periodic table में भी सर्टेन नहीं है, ठीक है। तो पहली चीज थी हाइड्रो हाइड्रोजन की पोजीशन। दूसरी चीज थी पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स। अब इन्होंने इनका जो एटॉमिक इस इनका जो periodic table था वो किसके ऊपर बेस था? एटॉमिक वेट के ऊपर बेस था, एटॉमिक वेट। और आइसोटोप्स क्या होते हैं? आइसोटोप्स होते हैं एक ही एलिमेंट के डिफरेंट एटम्स जिनका मास नंबर या एटॉमिक मास क्या होता है, डिफरेंट डिफरेंट होता है। मास नंबर बोलें या फिर हम इसको ही क्या बोल सकते हो, एटॉमिक मास बोल सकते हो। एटॉमिक मास डिफरेंट डिफरेंट है, यानी कि एक ही एलिमेंट के अलग अलग एटम्स, जैसे कार्बन है, कार्बन के तीन टाइप के एटम्स होते हैं, कार्बन 12, कार्बन 13, कार्बन 14। मतलब कार्बन ऐसा भी है जिसका एटॉमिक मास 12 है, कार्बन ऐसे भी एटम होते हैं जिनका एटॉमिक मास 13 होता है, एटॉमिक मास 14 वाले भी कार्बन एटम होते हैं। अब इन्होंने एटॉमिक वेट का बेस लिया, एटॉमिक वेट के बेसिस पे किया, तो ये कार्बन 12, कार्बन 13 और कार्बन 14 इन तीनों को अलग अलग जगह पे रखना चाहिए, जहां पे, क्योंकि इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज करना है तो इन तीनों को अलग अलग जगह पे जगह मिलनी चाहिए थी। लेकिन ऐसा इसने मेंडलीव ने नहीं किया था, आइसोटोप्स को periodic table में कोई जगह नहीं दी थी। तो ये एक तरह से गलती ही है कि एटॉमिक वेट तो अलग अलग है, तो अलग अलग टाइप की प्रॉपर्टीज, फिजिकल प्रॉपर्टीज तो अलग ही होती हैं, तो इनको देनी चाहिए थी लेकिन नहीं दी। अगर ऐसा देते तो पूरा periodic table ही नहीं बन पाती, ठीक है। तो पोजीशन ऑफ आइसोटोप्स नहीं मिली थी, ठीक। नेक्स्ट है anomalous pair of elements. Anomalous pair का मतलब क्या है? इन्होंने क्या बोला था कि इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में अरेंज करेंगे, इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में अरेंज करेंगे। लेकिन जब हम periodic table देखते हैं तो देखते हैं आर्गन और पोटेशियम। आर्गन का एटॉमिक वेट 39.9 है और पोटेशियम का एटॉमिक वेट 39.1 है। इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट का मतलब होता है पहले कम वाला रखना चाहिए, फिर बाद में ये रखना चाहिए ज्यादा वाला। लेकिन ये वाला जो है वो जो इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट वाला जो कॉन्सेप्ट है वो गलत है, यहाँ पे ब्रेक हो रहा है। इसी तरह से टेलुरियम और आयोडीन में देखते हैं तो वहां पे भी एटॉमिक इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट में ये elements अरेंज नहीं है। इसी तरह से यहाँ पे कोबाल्ट और निकल में देखते हैं तो यहाँ पे कोबाल्ट का 58.9 है, इसका निकल का 58.6 है। यहाँ पे भी ये इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट का जो सीक्वेंस है वो यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है। सेम यहाँ पे एक और है थोरियम और प्रोटेक्टियम, यहाँ पे भी जो एटॉमिक इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट का ऑर्डर जो है वो यहाँ पे फुलफिल या फिर फॉलो नहीं हो रहा है। तो ऐसे यहाँ पे चार पेयर थे पूरी पीरियोडिक मेंडलीव periodic table में जहाँ पे इंक्रीजिंग एटॉमिक वेट का जो ऑर्डर था वो फेल हो रहा था वो यहाँ पे फॉलो नहीं हो रहा था। इसके बाद नेक्स्ट फोर्थ जो डिमेरिट है वो है same element were placed in different groups. एक टाइप के एलिमेंट जो हैं वो डिफरेंट ग्रुप्स में प्लेस कर दिए गए। जैसे प्लेटिनम और गोल्ड दोनों की प्रॉपर्टी जो होती हैं वो लगभग सेम होती हैं, फिजिकल और केमिकल दोनों ही, लेकिन प्लेटिनम जो है वो एट्थ ग्रुप में रखा गया, रखा गया और गोल्ड जो है वो उसको फर्स्ट बी ग्रुप में रखा। तो दोनों को सेम एलिमेंट, सेम प्रॉपर्टीज वाले एलिमेंट को डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप में रखना भी यहाँ पे ये क्या है, मेंडलीव periodic table का डिसएडवांटेज या डिमेरिट है। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मेन पॉइंट था वो था he did not explain the cause of periodicity in the properties of element. ये तो सब ठीक है कि एटॉमिक मास के इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपने अरेंज किया तो एक सर्टेन टाइम के बाद में या एक ग्रुप में जो elements रखे जाएंगे वो सेम प्रॉपर्टीज के रखे जाएंगे, लेकिन इसका रीजन क्या है, कॉज क्या है, कॉज के बारे में कोई भी मेंडलीव का एक्सप्लेनेशन नहीं था। तो ये हुई पूरी मेंडलीव periodic table के बारे में। अभी आप यहाँ पे देख लीजिए, ये जितनी भी चीज़ें हमने पढ़ी वो सारी की सारी यहाँ पे दी हुई हैं। मैंने और डिटेल में पढ़ लिया है, चाहे तो आप एक बार रीड कर सकते हो। आप इस, इसमें से एक भी वर्ड बचा नहीं है, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी के सारी मैंने यहाँ पे कवर कर ली हैं। ठीक है, ये सारी की सारी चीज़ें हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यही सारी सारी चीज़ें यहाँ पे मेंडलीव periodic table के बारे में या जितनी अदर डेवलपमेंट्स है उनके बारे में पढ़ चुके हैं, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अब नेक्स्ट जो है वो है आपकी modern periodic law and the present form of periodic table, इसे हम पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लास में।